दोस्तों, आज सुबह ही हमने वीडियो डाला कि गोल्ड सिल्वर के अंदर एक बहुत ही बड़ी गिरावट आई है। ये गिरावट के अंदर आपका नज़रिया खरीदारी का इन्वेस्टमेंट के लिए होना चाहिए, क्योंकि हमें लगता है कि आने वाले डेढ़ से दो साल के अंदर गोल्ड और सिल्वर के अंदर एक बहुत बड़ी तेज़ी बनने वाली है। हमने आपको लगातार कहा है कि गोल्ड सिल्वर अभी कंसोलिडेट हो रहे हैं, तो आपको ये कंसोलिडेशन के अंदर खरीदारी का नज़रिया ही रखना चाहिए। दोस्तों, इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन देने के बावजूद भी हमें लोगों को रिक्वेस्ट करना पड़ता है कि आप हमारे वीडियोस को लाइक्स दो, और एक तरफ वो सब्सक्राइबर है जो हमें झूठा बताते हैं और उनके कमेंट्स को बहुत लाइक्स भी आ जाते हैं। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट करके बताया है कि झूठ मत बोलो, you said हमारा नज़रिया तेज़ी का है, don't act over smart, rather accept the truth. तो दोस्तों, क्या मैंने आपको ये करेक्शन एंड कंसोलिडेशन के बारे में नहीं बताया था? क्या मैं आपको लगातार ये नहीं बोल रहा था कि गोल्ड सिल्वर के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन चल रहा है और आपको ये करेक्शन एंड कंसोलिडेशन के अंदर खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि आने वाले डेढ़ से दो साल के अंदर एक बहुत बड़ी तेज़ी बनने वाली है। हमारे एक दूसरे सब्सक्राइबर ने हमें बताया कि आप झूठ बोल रहे हो, आपने ऊपर जाएगा बोला है। तो हमने उसको रिप्लाई दिया, ओके सर, मैंने कभी करेक्शन एंड कंसोलिडेशन के बारे में वीडियो में बात नहीं की। तो उसने लिखा कि वो तो आप अभी बोल रहे हो जब गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट आ रही है। तो चलो मैं ये एक बार वीडियो से दिखाना चाहता हूँ कि मैं गोल्ड के अंदर उसी तरह से सिल्वर में करेक्शन एंड कंसोलिडेशन के बारे में कब से बता रहा हूँ। चलो एक बार शुरुआत करते हैं 22 अप्रैल 2024 के वीडियो से। वो वीडियो के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था कि हम आपको पिछले पाँच से छः वीडियो से, यानी कि पिछले पाँच से छः दिनों से गोल्ड सिल्वर के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन आएगा ये बता रहे थे। चलो एक बार सुन लेते हैं। दोस्तों, हम आपको हमारे पिछले छः से सात वीडियो से लगातार बता रहे हैं कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर आने वाले दिनों में एक बहुत ही अच्छा करेक्शन एंड कंसोलिडेशन हो सकता है। आने वाले दिनों में पॉसिबल है जो इन्वेस्टर्स है उन्हें खरीदारी का एक बहुत ही अच्छा मौका मिलने वाला है, क्योंकि हमें लगता है गोल्ड और सिल्वर के अंदर एक अच्छी गिरावट आनी चाहिए। आप देख सकते हो आज सिल्वर के अंदर तीन परसेंट की एक बहुत ही अच्छी गिरावट आई है। उसी तरह से आप गोल्ड को भी देख सकते हो, गोल्ड के अंदर भी डेढ़ परसेंट की एक बहुत ही अच्छी गिरावट आ रही है।
अगर आप हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो क्या हम आपको पिछले पाँच से छः वीडियो से लगातार ये बात को बता रहे थे कि नहीं बता रहे थे। चलो अब सुन लेते हैं 24 अप्रैल 2024 के वीडियो में हमने आपको क्या बताया था। पर देख सकते हो सिल्वर ने पहले ही inverted head and shoulder pattern से वीकली चार्ट के ऊपर एक बड़ा ब्रेकआउट दे दिया है और ये ब्रेकआउट के बाद ये ये हफ्ते कंसोलिडेट कर रहा है। ये कंसोलिडेशन जैसे ही पूरा होगा, मुझे लगता है सिल्वर फिर से एक बार तेज़ी के लिए तैयार होगा। तो चलो अब 25 अप्रैल 2024 का वीडियो देखते हैं और पता करते हैं कि हमने आपको क्या बताया था। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये ब्रेकआउट तो चार साल के बाद अभी आया है और ये ब्रेकआउट को दो महीने भी पूरे नहीं हुए हैं। तो आप सोचो डेढ़ दो साल के अंदर किस तरह की तेज़ी गोल्ड के अंदर बन सकती है। और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपका नज़रिया गिरावट पे इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का होना चाहिए। चलो अब 26 अप्रैल 2024 का वीडियो देखते हैं और पता करते हैं कि हमने आपको क्या बताया था। तो ज़रूर देखें ताकि आपको पता चले कि हम आपको क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा नज़रिया अभी भी गोल्ड सिल्वर के ऊपर लॉन्ग टर्म में तेज़ी का है और हमें लगता है अगर कोई गिरावट आती है तो आपका नज़रिया गिरावट पे इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का ज़रूर होना चाहिए। चलो अब 27 अप्रैल 2024 का वीडियो देखते हैं। सिचुएशन मैंने आपको क्लियरली बताया है गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही पॉजिटिव है, क्योंकि जब मार्केट के अंदर अनसर्टेनिटी बढ़ती है तभी गोल्ड सिल्वर की कीमतें आने वाले समय में बहुत ऊपर जाती है। और इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आपका नज़रिया गोल्ड सिल्वर की गिरावट में सिर्फ खरीदारी का इन्वेस्टमेंट के लिए होना चाहिए। अगर आप इन्वेस्टमेंट गिरावट के ऊपर नहीं करोगे तो आप ऊपरी लेवल के पास तो गोल्ड को खरीद ही नहीं पाओगे। और मैं आपको लगातार बोल रहा हूं कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर ये जो तेज़ी की शुरुआत हुई है वो कम से कम डेढ़ से दो साल चलेगी। तो ये जो लोग हमें झूठ बोल रहे हैं उनके हिसाब से हमने कभी गिरावट के बारे में बात की ही नहीं है, हमने कभी करेक्शन एंड कंसोलिडेशन के बारे में बोला ही नहीं है। तो शायद ये जो वीडियोस हमने आपको अभी दिखाए वो सारे झूठे होंगे। हमने आपको कभी बताया ही नहीं कि जो गिरावट गोल्ड सिल्वर के अंदर आएगी वहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदना चाहिए, क्योंकि अगले डेढ़ से दो साल के अंदर एक बहुत ही बड़ी तेज़ी गोल्ड सिल्वर में बनने वाली है।
तो ये तो हो गए पुराने वीडियोस। चलो मैं अभी आपको 30 अप्रैल 2024 का वीडियो का क्लिप दिखाता हूँ। यानी कि दोस्तों ये कल का ही वीडियो है और पता करते हैं क्या मैंने आपको ये बोला था क्या नहीं कि गोल्ड सिल्वर के अंदर जो गिरावट आएगी वहाँ पर आपको नज़रिया गिरावट पे खरीदारी का रखना चाहिए। के अंदर देख सकते हो एक के बाद एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ गोल्ड के लिए आ रही है और मुझे लगता है ये सभी न्यूज़ गोल्ड की तेज़ी को सपोर्ट करती है और इसीलिए मैं आपको लगातार बोल रहा हूँ कि गोल्ड सिल्वर के अंदर जो गिरावट आएगी वहाँ पर आपका नज़रिया सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का होना चाहिए, क्योंकि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर पहले ही हिस्टोरिकल ब्रेकआउट आ चुका है और जब भी इतना हिस्टोरिकल ब्रेकआउट आता है तो तेज़ी कम से कम डेढ़ से दो साल ज़रूर चलती है। तो ये बात को ध्यान में रखें। तो जैसे कि आपने सुना, हमने 30 अप्रैल 2024 के वीडियो में भी गिरावट के बारे में बात की थी। दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि जो अच्छे लोग हैं उन्हें हमें रिक्वेस्ट करना पड़ता है कि आप हमारे वीडियो के ऊपर कमेंट करो, उसी तरह से हमारे वीडियोस को लाइक करो। और यहाँ पर ये दूसरे लोग हैं जो हमें झूठा बोलते हैं इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन देने के बावजूद। ये जो लोग हमें झूठा बोल रहे हैं इनका प्रॉब्लम ये है कि ये वीडियो को फॉरवर्ड करके सुना करते हैं, ना कि पूरे वीडियो को अच्छे से सुनते हैं। तो उन्हें रिक्वेस्ट है कि कृपया पूरे वीडियो को अच्छे से सुना करें ताकि आपको पता चले कि वीडियो के अंदर क्या बोला जा रहा है। वैसे मुझे पता है कि मेरे बोलने के बावजूद भी आप वीडियो फॉरवर्ड करके ही सुनने वाले हो।